दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कुछ ऐसे कोरियन ड्रामास को जिसके अंदर हमारे मेन लीड कैरेक्टर के पास ऐसी supernatural पावर्स होती है जो उन्हें बाकी इंसानों से बिल्कुल यूनिक और अमेजिंग बनाती है। और कमाल की बात तो ये है कि ये सभी कोरियन ड्रामास hindi डब में अवेलेबल है, जिन्हें आप mx player और netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। और इस list में आप सभी के लिए बोनस korean drama भी इंक्लूड किया गया है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। So let's begin. Number 10 पे जो korean drama आता है उसका नाम है दैट मैन ओसू। इसे 2018 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर 6.6 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा में कहानी दिखाई गई है ओसू की, जिसके पास पावर्स होती है कि वो किसी के भी इमोशंस को देख सकता है और वो पावर्स उसे मिलती है एक मैजिकल ट्री से, जिसकी रक्षा उसके परिवार के लोग काफी सालों से करते आए हैं। और ओसू उस मैजिकल ट्री का अगला होने वाला गार्डियन भी है और उसके परिवार वाले एक कैफे भी चलाते हैं, जिसकी मदद से वो कपल्स को मिलाते हैं अपने इमोशंस देखने की पावर्स और मैजिकल ट्री के पोलन की मदद से। पर इसी बीच ओसू एक बहुत बड़ी गड़बड़ी कर देता है, क्योंकि वो स्यू यूरी को पोलन पिला देता है, जिससे उसे बाद में प्यार हो जाता है। पर क्योंकि ओसू उस पोलन को स्यू यूरी और उसके पार्टनर के लिए बनाता है और इसीलिए ओसू और स्यू यूरी कभी भी एक साथ नहीं आ सकते हैं, उनका प्यार एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता उस मैजिकल ट्री के पोलन की वजह से। पर इसके बावजूद भी ओसू अपने प्यार को पाने के लिए क्या क्या करता है, ये सभी आपको इस ड्रामा में आगे देखना है। इस ड्रामा में टोटल 16 एपिसोड है और हर एक एपिसोड 50 मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर 9 पे जो korean drama आता है उसका नाम है मिस्टीरियस नर्स। इसे 2018 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर 7.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। ये एक मिस्ट्री थ्रिलर ड्रामा है जहाँ कहानी दिखाई गई है सू आ की, जो कि एक नर्स होती है और एक एक्सीडेंट की वजह से उसकी आंखें चली जाती है। फिर उसे एक लड़की की आंखें डोनेट की जाती है, जिसकी वजह से सू आ के अंदर एक मिस्टीरियस पावर्स आ जाती हैं और वो उसकी मदद से किसकी डेथ होने वाली है वो देख पाती है। पर फिर एक दिन उसे अपने सपने में जिसकी आंखें उसे डोनेट की गई थी उसकी डेथ कैसे हुई थी ये भी दिखना शुरू हो जाता है और उसे पता चलता है कि उसकी डेथ नेचुरल नहीं हुई थी बल्कि उसका मर्डर किया गया था और उसका मर्डरर अभी भी फरार घूम रहा है। जिसके बाद सुआ डिसाइड करती है कि वो उस लड़की को इंसाफ दिलाएगी और उस मर्डरर को सलाखों के पीछे डालेगी, जिसमें उसकी मदद करता है हु युन। और क्या वो दोनों मिलकर उस लड़की को इंसाफ दिलाने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं, ये सभी आपको इस ड्रामा में आगे देखना है। इस ड्रामा में टोटल 2 एपिसोड है और हर एक एपिसोड 50 मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर 8 पे जो korean drama आता है उसका नाम है मियाओ द सीक्रेट बॉय। इससे 2020 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर 7.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। ये एक रोमांटिक korean drama है जहाँ कहानी दिखाई गई है किम सोल आ की, जो कि अपने पिछले रिलेशनशिप में हुए ब्रेकअप की वजह से अपने आप को किसी तरह संभाल रही होती है। पर फिर एक दिन उसका एक्स बॉयफ्रेंड ली जा सुन उससे वापस मिलता है और उसे कैट अडॉप्ट करने को कहता है, क्योंकि उसे कैट से एलर्जी होती है और वो उस कैट को अपने पास नहीं रख सकता है। जिसके बाद किम सोला उस कैट को अडॉप्ट कर लेती है, पर वो कैट कोई मामूली कैट बिल्कुल भी नहीं होती है, क्योंकि वो ह्यूमन फॉर्म में बदल सकता है, जिसका नाम होंगजू होता है। और कमाल की बात तो ये रहती है कि किसी को भी उसकी सच्चाई के बारे में पता नहीं होता है और होंगजू अपने ह्यूमन फॉर्म में किम सोला से बार बार मिलने लग जाता है, जिसके बाद उसे किम सोला से प्यार हो जाता है। पर क्योंकि होंगजू असल में कैट होता है तो उसकी वजह से आगे इस ड्रामा में कई सारी प्रॉब्लम्स आती है और जब होंगजू की असलियत के बारे में किम सोला को पता चलेगा तो तब क्या होगा। और उसके एक्स बॉयफ्रेंड की वजह से ये ड्रामा काफी इंटरेस्टिंग मोड़ ले लेता है, जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। इस ड्रामा में टोटल 12 एपिसोड है और हर एक एपिसोड 60 मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर 7 पे जो korean drama आता है उसका नाम है द अंडरटेकर। इसे 2016 में इसके कहता है उसे आई पर 6.7 out of ten rating मिली है। इसकी स्टोरी में आप देखने वाले हैं सांग जू को, जिसके पास पावर्स होती है कि वो मरे हुए इंसान को देख सकता है, जिसकी वजह से वो अपनी डिटेक्टिव की जॉब छोड़कर एक अंडरटेकर बन जाता है, जिनका काम होता है फुनरल्स करवाना। फिर एक दिन सांग जू को फुनरल में एक ऐसी लड़की की आत्मा मिलती है जो उसे बताती है कि उसने सुसाइड नहीं किया था, बल्कि उसका मर्डर किया गया है। जिसके बाद सांग जू अपने डिटेक्टिव वाली जॉब के एक्सपीरियंस और कनेक्शन की मदद से उस केस में काम करने लग जाता है और उस केस के दौरान उसे क्या क्या पता चलता है और उस लड़की के साथ असल में क्या हुआ था, ये सभी बहुत ही थ्रिलिंग है, जिसकी वजह से आपको ये ड्रामा बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। ये एक शॉर्ट ड्रामा है जिसमें टोटल टू एपिसोड है और हर एक एपिसोड फोर्टी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर सिक्स पे जो korean drama आता है उसका नाम है वेयर द स्टार्स लैंड। इसे 2018 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर 7.1 आउट ऑफ टेन रेटिंग मिली है। इस ड्रामा में स्टोरी दिखाई गई है इंशोन एयरपोर्ट में काम करने वाले दो कपल्स हाई यूरिम और लीसू यून, इन दोनों की जिनकी लव स्टोरी में कुछ भी नॉर्मल नहीं है, क्योंकि लीसू यून के पास मिस्टीरियस पावर्स होती हैं जिसे वो सबसे छुपाता है और एक नॉर्मल सी लाइफ जीना चाहता है, पर वो ऐसा कर नहीं पाता है क्योंकि जब भी हाई यूरिम कोई भी मुसीबत में फंसती है तब लीसू यून अपनी पावर्स का इस्तेमाल करके उसे बचाता है, जिसकी वजह से लीसू यून की सच्चाई सब लोगों के सामने आने लग जाती है और उसका इंशोन एयरपोर्ट में काम करना मुश्किल होने लग जाता है। ऐसे में लीसू यून और हाई यूरिम की लव स्टोरी में आगे क्या होता है और लीसू यून के इस मिस्टीरियस पावर्स के पीछे का राज असल में है क्या, ये सभी आपको इस ड्रामा में आगे देखना है। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है और हर एक एपिसोड सिक्सटी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर फाइव पे जो korean drama आता है उसका नाम है legends of the blue sea. इसे 2016 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर 8.1 आउट ऑफ टेन रेटिंग मिली है। ये एक बहुत ही खूबसूरत लव स्टोरी है एक इंसान और एक मरमेड के बीच की, जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। जहां कहानी दिखाई गई है ह्यूजुन की, जो कि एक चोर होता है और वो एक्सीडेंटली मिलता है शिमचंग से, जो कि एक मरमेड होती है। पर ह्यूजुन को शिमचंग की सच्चाई के बारे में कि वो एक मरमेड है ये नहीं पता होता है, बल्कि ह्यूजुन उसे अपने साथ इसीलिए रखता है क्योंकि उसे शिमचंग का ब्रेसलेट चुराना होता है जो सिक्स मिलियन डॉलर की कीमत का होता है। पर कुछ टाइम बाद ह्यूजुन को शिमचंग से प्यार हो जाता है, पर इसी दौरान ह्यूजुन को पकड़ने के लिए सबसे खतरनाक किलर डायुंग अपनी गैंग के साथ मिलकर उसे हर जगह ढूंढ रहा होता है। ऐसे में वो दोनों कैसे सर्वाइव करते हैं और आगे इस ड्रामा में बहुत कुछ रोमांचक और अनएक्सपेक्टेबल होता है, जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। इस ड्रामा में टोटल ट्वेंटी एपिसोड है और हर एक एपिसोड सिक्सटी मिनट के होने वाले हैं। नंबर फोर पे जो korean drama आता है उसका नाम है स्वीट होम। इसे 2020 में रिलीज किया गया था, उसे आई पर seven point four out of ten rating मिली है। इस ड्रामा में कहानी दिखाई गई है चायुन सू की, जिसके पेरेंट्स एक्सीडेंट की वजह से गुजर जाते हैं और अब चायुन सू का इस पूरी दुनिया में कोई भी नहीं होता है। जिसके बाद चायुन एक अपार्टमेंट में शिफ्ट करता है, जिसके बाद उसे पता चलता है कि अब पूरे कोरिया में रेड अलर्ट चालू हो गया है, क्योंकि एक अजीब वायरस की वजह से लोग मॉन्स्टर जैसे क्रिएचर में बदल रहे होते हैं और जिस अपार्टमेंट में वो रहता है वहाँ के सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए इन क्रिएचर से लड़ रहे होते हैं। ऐसे में चायुन सू भी इस वायरस का शिकार हो जाता है, पर यह वायरस उसकी पावर बन जाती है क्योंकि वो उस वायरस में कंट्रोल कर पाता है। और अब वो डिसाइड करता है कि वो अपनी इस पावर से इस बिल्डिंग के सभी लोगों को सुरक्षित मिलिट्री बेस तक लेकर जाएगा। पर कभी कभी चायुन की पावर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और उसके बावजूद भी क्या वो सभी को लास्ट तक सुरक्षित बचा पाता है या नहीं, ये सभी एक बहुत थ्रिल और एक्शन के साथ हमें स्क्रीन में प्रेजेंट किया गया है। तो इस ड्रामा को बिल्कुल भी मिस ना करें, इसे एक बार जरूर देखें। इस ड्रामा में टोटल टेन एपिसोड है और हर एक एपिसोड फिफ्टी से सिक्सटी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। नंबर थ्री पे जो korean drama आता है उसका नाम है होटल डेल लूना। इसे 2019 में इसके था, उसे पर 8.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा में कहानी दिखाई गई है मान वॉल की, जिसने कई लोगों की जान ली होती है, जिसकी वजह से उसे गॉड शाप देते हैं कि वो अब कभी मर नहीं सकती है और साथ में उसे एक ऐसे होटल को चलाने की ज़िम्मेदारी देते हैं जिसमें सिर्फ़ आत्मा ही आ सकती है और वो आत्माएँ कुछ समय होटल में बिताने के बाद नर्क या स्वर्ग जाते हैं। जिसके बाद चांग संग जो कि एक इंसान होता है, उससे मैन वॉल मिलती है और उसे आत्माओं को देखने की पावर्स देती है और उसे अपने होटल डेलूना का मैनेजर बना देती है और ऐसा वो चांग संग के फादर की डील की वजह से करती है, जिसके बाद चांग संग को होटल डेलूना में ज़बरदस्ती काम करना पड़ जाता है। ऐसे में वो उस आत्माओं से भरे होटल में कैसे सर्वाइव करता है और उसके साथ लास्ट तक बहुत कुछ अनइमेजिनेबल होता है और उसे पता चलता है कि वो किसी तरह जांग मन के पास से जुड़ा हुआ है और वही है जो उसका शाप भी तोड़ सकता है। जिसके बाद ये कहानी कई सारे ट्विस्ट और टर्न्स लेती है, जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। ये ड्रामा अनऑफिशियल hindi dubbed में अवेलेबल है। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है और हर एक एपिसोड सेवेंटी से एट्टी मिनट के होने वाले हैं। नंबर टू पे जो korean drama आता है, उसका नाम है my love from the another star. इसे टू में रिलीज़ किया गया था, उसे आई पर eight point two out of ten rating मिली है। इसकी स्टोरी बेस्ड है एक एलियन और एक ह्यूमन की लव स्टोरी पर, जहाँ पर डूमिनजू नाम का एक एलियन हमारे अर्थ में 400 साल पहले आता है, पर किसी वजह से अपने प्लेनेट नहीं जा पाता है। पर अब उसके पास सिर्फ़ तीन महीनों का टाइम होता है और अगर इतने टाइम में वो वापस अपने घर नहीं गया तो वो मारा जाएगा। पर इन्हीं तीन महीनों में उसकी मुलाकात होती है एक्ट्रेस चॉई जोंग ई से और उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। पर क्योंकि तीन महीनों बाद डूमिनजू को अपने प्लेनेट वापस जाना है तो ऐसे में उनकी लव स्टोरी में आगे क्या होता है, ये सभी आपको देखने में काफ़ी मज़ा आने वाला है। क्योंकि डूमिनजू के पास कई सारी सुपर पावर्स होती है, जिसकी वजह से उनकी लव स्टोरी बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं होने वाली है। और क्या लास्ट तक उनकी लव स्टोरी सक्सेसफुल हो पाती है या नहीं, और उस बीच उन्हें किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, ये सभी आपको इस ड्रामा में आगे देखना है। इस ड्रामा में टोटल ट्वेंटी वन एपिसोड है और हर एक एपिसोड सिक्सटी मिनट के होने वाले हैं। नंबर वन पे जो korean drama आता है, उसका नाम है गॉब्लिन। इससे 2016 में इसके गया था, उससे आई पर 8.6 आउट ऑफ़ 10 रेटिंग मिली है। ये ड्रामा काफ़ी पॉपुलर कोरियन ड्रामास में से एक है और एशियन ड्रामा में इसने कई रिकॉर्ड्स भी अपने नाम कर रखे हैं। और ये कुछ ऐसे कोरियन ड्रामास में से एक है जिसके तीन स्पेशल एपिसोड भी निकालने पड़ गए थे इसके डायरेक्टर्स को ऑडियंस की डिमांड पर। इसकी स्टोरी में दिखाया गया है जनरल किम शिन को, जिसने अपनी तलवार से कई लोगों की जान ली होती है, इसलिए गॉड उसे गॉब्लिन बना देते हैं और एक शाप भी देते हैं कि जब तक उसके सीने में से गॉब्लिन की दुल्हन वो तलवार नहीं निकाल लेगी, तब तक गॉब्लिन नहीं मर सकता है। और 900 साल बाद जब गॉब्लिन को उसकी दुल्हन मिलती है तो उसे उससे प्यार हो जाता है। और अब गॉब्लिन नहीं चाहता है कि उसकी तलवार वो निकाले, पर यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है कि अगर गॉब्लिन की दुल्हन उसकी तलवार नहीं निकालेगी तो वो खुद मारी जाएगी। ऐसे में गॉब्लिन क्या करता है, ये सभी आपको इस ड्रामा में आगे देखना है। इस ड्रामा में गॉब्लिन के पास कई सुपर पावर्स भी होती है जो इस ड्रामा को मस्ट वॉचेबल बना देती है। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है और हर एक एपिसोड सिक्सटी से नाइन्टी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। लास्ट में उन लोगों के लिए बोनस korean drama जो इंग्लिश सबटाइटल में भी कोरियन ड्रामास को एंजॉय करते हैं। Tale of the nine tail इसे 2020 में रिलीज़ किया गया था, उसे आई पर eight out of ten rating मिली है। इस ड्रामा में कहानी दिखाई गई है ली यून की, जो कि अपने प्यार को बचाने के लिए माउंटेन गॉड से नाइन टेल्ड फॉक्स बन जाता है ताकि जिस लड़की से वो प्यार करता है वो वापस जन्म ले सके। और ली यून अपने ह्यूमन फॉर्म में कई सालों से उस लड़की का इंतजार कर रहा होता है और उस बीच वो कुछ supernatural क्रिएचर से इंसानों को भी बचा रहा होता है। पर फिर एक दिन उसकी मुलाकात नामजी से होती है, जिसके बाद ली यून की पूरी जिंदगी बदल जाती है और वो दोनों मिलकर उन supernatural क्रिएचर्स के केसेस में काम करने लग जाते हैं। आगे इस ड्रामा में और भी बहुत कुछ इंटरेस्टिंग होता है जिसके लिए आपको इस ड्रामा को पूरा देखना पड़ेगा। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है और हर एक एपिसोड सेवेंटी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ऐसे कोरियन ड्रामास के बारे में और भी जानना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन में दबाकर आप top korean dramas की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, जिस पर मैं पहले भी कई वीडियोस बना चुका हूँ। और अगर आप ऐसी अमेजिंग वीडियोस को हर हफ्ते देखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइए और comment करके मुझे जरूर बताएं आपका फेवरेट korean drama कौन सा है।